Hello students, welcome to Infinity Learn JEE channel by Shri Chaitanya. और आज मैं आपके सामने एक ऐसा सेशन लेकर आया हूं, एक ऐसी वीडियो लेकर आया हूं जहां पे मैं बताऊंगा आपको एक ultimate trick in quadratic equations. इस ट्रिक को याद रखना क्योंकि ये जो क्वेश्चन है, ये जो ट्रिक वाला जो प्रॉब्लम है, ये काफी बार आपके JEE मेन में और एडवांस में पूछा गया है। ठीक है, तो चलिए जानते हैं क्या है वो ट्रिक, क्या है वो क्वेश्चंस जो आपके JEE मेन में और एडवांस में रेगुलरली आपसे पूछे जाते हैं। Okay, so are you guys excited? Let's start. तो सबसे पहले आप देख सकते, देखना चाहते हो यहाँ पे uh, कि एक क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, let p and q be integers and alpha beta are the roots of this quadratic equation where alpha is not equal to beta. For n is equal to 0 1 2 3, an is p times alpha to the power n, q times beta to the power n। आपको a12 की वैल्यू बतानी है। अब यहां पे मैं आपका ध्यान इस सवाल पे या इस ऑप्शंस पे नहीं ले जाना चाहता हूं, मैं ले जाना चाहता हूं जो ट्रिक है क्वाड्रेटिक की। तो हमेशा याद रखना कि इसमें अगर ये वाली क्वाड्रेटिक आपको कहीं नजर आती है, ठीक है ना, अगर आप ये वाली क्वाड्रेटिक कहीं भी नजर आती है, x square minus x minus one is equal to zero और अल्फा बीटा इसके रूट्स हैं, ठीक है, ये हमेशा अपने दिमाग में फिट कर लो। तो आपको एक लॉजिक हमेशा पता होना चाहिए। और ए एन की वैल्यू है alpha n plus beta n या p times alpha n plus q times beta n, कुछ भी हो सकती है। तो आप ये चीज नोट कर लो कि ए एन जो होगा वो अपने पिछली दो टर्म्स का सम होगा। That's the ultimate trick you should know. ये काफी बच्चों को पता नहीं होती है, है ना, या हमें स्ट्राइक नहीं करती है कि हमें कैसे पता चलेगा कि ये चीज ट्रू होगी। तो ए एन की वैल्यू ए एन माइनस वन और ए एन माइनस टू जो है उसके बराबर होती है। यानी अगर आपका अल्फा बीटा अगर इस क्वाड्रेटिक के रूट्स हैं x square minus x, specially इसी की बात कर रहा हूं मैं, है ना, ये दिस इज नॉट, मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूं जो हम फॉर्मूला पढ़ते हैं alpha n minus beta n, वो वाले क्वेश्चंस की बात नहीं कर रहा हूं, मैं नॉर्मल इस क्वाड्रेटिक स्पेसिफिकली बात कर रहा हूं। और अल्फा बीटा उसके रूट्स हैं और आपको एक ए एन दिया हुआ है, डेट इज या तो कभी कभार दिया रहेगा alpha n plus beta n आपको दिया रहेगा, या तो ऐसे दिया होगा, है ना, या फिर कभी कभार इस तरह से भी दे सकते हैं जैसे क्वेश्चन में दिया हुआ है पी अल्फा एन, पी और क्यू जोड़ने से कोई फर्क नहीं पड़ने वाला क्वेश्चन पे, तो ये चीज दे रखी है, तो इसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा, चाहे ऐसा सवाल हो चाहे ऐसा सवाल हो, तो आप इन दोनों से आपको यही पता लगेगा अल्टीमेटली कि ए एन जो होता है वो पिछली दो टर्म्स का सम होता है, ठीक है ना। अगर आप रिकर्शन फॉर्मूला और यूज करना चाहते हो और कर सकते हो। फॉर एग्जांपल अगर कोई पूछे एन प्लस वन क्या होगा, तो आप बोलोगे ए एन और ए एन माइनस वन का सम, एक ही बात है। तो ये रिकर्शन फॉर्मूला है कि सम ऑफ द जो टर्म होगी वो प्रीसीडिंग टू टर्म्स यानी पिछली दो टर्म्स के सम के बराबर होगी। <clears throat> आप ये इनफैक्ट डिराइव भी कर सकते हो। अगर ए एन माइनस वन की बात करें तो यहाँ पे p alpha n minus one और q beta n minus one होगा, A n minus two की बात करें तो p alpha n minus two और q beta n minus two होगा। अगर मैं प्रूव करना चाहता हूं कि ये ए एन के बराबर है तो मैं अल्फा अल्फा को एक साथ ले लेता हूं, तो p alpha n minus two common आएगा, तो यहां से अल्फा प्लस वन और q times beta n minus two common आएगा तो बीटा प्लस वन। अब alpha plus one beta plus one कहां से पुट कर सकते हो? अल्फा इसको सेटिस्फाई करता है, alpha is a root of this quadratic, तो यहां से देख सकते हो alpha plus one alpha square आ रहा है। सिमिलरली बीटा प्लस वन आपका बच्चों बीटा स्क्वायर आ जाएगा। तो यहां से आप अल्फा प्लस वन को अल्फा स्क्वायर पुट करोगे तो अल्फा एन होगा ये, और यहां जब बीटा स्क्वायर पुट करोगे इसकी जगह तो बीटा एन। This proves कि ए एन के बराबर है, हेंस प्रूफ्ड। तो ये चीज आपको याद रखनी है कि सर ने बताया था कि अगर आपका x square minus x minus one equal to zero is a quadratic with roots alpha and beta, है ना, sum of the roots alpha plus beta one है, अल्फा बीटा माइनस वन है, तो अगर ये क्वाड्रेटिक है और ए एन अगर alpha n plus beta n है या p times alpha n plus q times beta n where p and q are some integers, है ना, तो आपको ये याद रखना है कि दिस इज द फॉर्मूला कि each and every term is uh, equal to sum of the previous two terms, preceding two terms. ये होता है, इससे डायरेक्टली आपका आंसर भी आ जाएगा और बहुत सारे JEE मेन में ऐसे सवाल आ चुके हैं जो आप सॉल्व कर पाओगे। ये क्वेश्चन इनफैक्ट JEE 2017 एडवांस्ड का क्वेश्चन है और आप देख सकते हो ए ट्वेल्व का जो आंसर होगा वो ए इलेवन प्लस ए टेन होगा डायरेक्ट। ये पैराग्राफ 2017 में आया था, तो उसके बाद से JEE मेन में लगातार ये सवाल आ रहा है। एक क्वेश्चन मैं आपको JEE मेन का भी दिखाता हूं इसके अंदर, ये देखो, alpha beta are the two real numbers such that alpha plus beta one है और अल्फा बीटा माइनस वन है। मतलब साफ पता चल रहा है कि जो अल्फा बीटा है वो किसके रूट्स हैं, वो रूट्स हैं x square minus x minus one is equal to zero के। और पी एन आपको alpha n plus beta n दिया है, फिर से वही चीज आ गई देखो। तो इसका मतलब आपको ये चीज मालूम है कि जो पी एन होगा वो पी एन माइनस वन और p n plus p n minus two के बराबर होगा, ये चीज हमें मालूम है, दैट्स इट। तो ये ट्रिक अगर पता है तो चुटकियों में सवाल सॉल्व होगा। पूछा क्या है, पी एन माइनस वन दिया हुआ है, पी एन प्लस वन दिया हुआ है और आपको पी एन स्क्वायर बताना है। तो देख लो कितने मजे की बात है। अगर हमें ये पता है, हमें मालूम है कि पी एन प्लस वन जो होगा वो पी एन और पी एन माइनस वन का सम होगा। पी एन प्लस वन आपको ट्वेंटी नाइन दिया हुआ है, पी एन आपको निकालना है, ये आपको इलेवन दिया हुआ है, पी एन आपका एटीन आ गया है, तो पी एन स्क्वायर आपका थ्री ट्वेंटी फोर आ जाएगा। दैट्स इट। तो हार्डली एक मिनट भी नहीं लगेगा आपको सवाल सॉल्व करने में, हार्डली फ्यू सेकंड्स में आप सॉल्व कर लोगे। ऐसे और भी आपको पीवाईक्यूज में क्वेश्चंस बच्चों मिल जाएंगे जो इसी कॉन्सेप्ट पे बेस्ड है कि अल्फा बीटा अगर इसके रूट्स हैं और अल्फा एंड बीटा एन का सम अगर पी एन है तो इसका मतलब each and every term is equal to the sum of their preceding two terms, जो पिछली टू टर्म्स के सम के बराबर होगा। काइंड ऑफ जैसे हम लोग बात करते हैं फाइबोनेची सीक्वेंस की, उसी वही है ये एक्चुअली में।
ठीक है, तो, अ, आई होप सबको ये ट्रिक में मजा आया होगा और आपने कोई, अ, नई चीज सीखी होगी। अगर आपने पहले नहीं पढ़ी हो या आपका ध्यान नहीं गया हो तो आई होप कि आपको ये चीज अब समझ में आ गई है कि यस, अगर इस तरह का सवाल डायरेक्टली JEE मेन या JEE एडवांस में आता है तो यू नो द ट्रिक कि किस तरीके से आपको आगे प्रोसीड करना है। ठीक है, so thank you so much students and this was the trick. और इस तरह के, अ, सेशंस को और देखने के लिए please do not forget to subscribe to our Infinity Learn JEE channel, क्योंकि बहुत ही अच्छे अच्छे लाइव सेशंस तो हो ही रहे हैं, लेकिन ऐसे छोटी-छोटी वीडियोस के साथ, अ, हम लोग आप लोगों से मिलते रहेंगे, मैं आपसे मिलता रहूंगा, अ, ताकि आप लोगों के लिए JEE मेन JEE एडवांस का सफर जो है बहुत ही आसान हो जाए और आपको बहुत सारी चीजें, बहुत अच्छा अच्छा कंटेंट और बहुत सारी ट्रिक्स आपको पता चले। ठीक है, and do not forget to our, uh, to follow our Insta, Instagram as well as Telegram channel and our YouTube Infinity Learn JEE channel by Shri Chaitanya. So thank you so much students, I will see you, uh, in the next session. Thank you.